तो हम बात कर रहे थे विभिन्न लग्नों में Rahu विभिन्न भाव में जब स्थित हो तो Rahu की महादशा में आपको क्या परिणाम मिल सकते हैं। इस वीडियो में बात कर रहे हैं अगर आपका कुंभ लग्न हो और कुंभ लग्न में Rahu दूसरे भाव में स्थित हो तो अपनी महादशा में Rahu आपको क्या रिजल्ट दे सकते हैं। देखिए, अगर दूसरे भाव में Rahu स्थित है तो मीन राशि का Rahu होगा और मीन राशि का अगर Rahu है तो आपका Jupiter और आपका Saturn, उनकी प्लेसमेंट आपके चार्ट में बहुत ज़्यादा मायने रखती है। मीन राशि का Rahu है तो मीन राशि का Rahu उतना अच्छा नहीं माना जाएगा सेकंड हाउस में। जातक को फैमिली लाइफ में काफ़ी डिस्टर्ब करेगा, काफ़ी अनसर्टेनिटी उत्पन्न करेगा। जातक को अपनी फाइनेंशियल कंडीशन के बारे में काफ़ी ऑब्सेस्ड करता है। ऐसा Rahu बार बार आपको रिस्क लेने के लिए प्रेरित करता है, अनवांटेडली रिस्क लेने के लिए प्रेरित करेगा अपनी महादशा में। इस प्रकार का Rahu हो तो Rahu की दशा में आपको सडनली या तो गेन या लॉस का सामना करना पड़ सकता है। प्रॉपर्टी वगैरह को लेकर या धन वगैरह को लेकर जातक बहुत ज़्यादा लालायित हो सकता है। कभी-कभी जातक अपने लालच की वजह से अपनी बहुत ज़्यादा कोई ऐसी कंडीशन जहाँ पे जातक बहुत ही रिस्क में फंसा है, जहाँ पर वो अनवांटेडली रिस्क ले रहा है, ऐसी कंडीशन में वो अपना धन और संपत्ति खो देगा या उससे कोई ना कोई गलत डिसीजन हो जाएगा पारिवारिक मामलों में या धन और संपत्ति को लेकर। ऐसा जातक अक्सर बहुत ज़्यादा ट्रबल फेस करेगा अपनी डोमेस्टिक लाइफ में और धन को लेकर भी। साथ ही साथ ऐसे जातक में कुछ गलत आदतें हो सकती हैं, उसमें कुछ ड्रिंकिंग हैबिट्स या हम बोल सकते हैं ऐसा नॉनवेज वगैरह का हैबिट उसमें हो सकता है। साथ ही साथ ऐसा जातक बहुत क्रूर हो सकता है, वाणी से काफ़ी मैनिपुलेटिव हो सकता है, वो लोगों को मिसगाइड करने वाला या लोगों को अनसर्टेनिटी दिखाने वाला हो सकता है काफ़ी मामलों में। तो यहाँ पे एक फ्लक्चुएशन Rahu देता है हमेशा। तो कभी भी ऐसी कंडीशन में आपका जो लाइफ है वो स्टेबल नहीं रहने वाला और मोस्टली Rahu की दशा में बिल्कुल नहीं रहने वाला। साथ ही आपको कोई धन या संपत्ति का बड़ा लॉस हो जाएगा Rahu की दशा में। Rahu आपको काफ़ी लालची बनाता है, ज़्यादा से ज़्यादा धन और संपत्ति पाने के लिए आपको एग्रेसिव बनाता है। ऐसा Rahu है तो जातक अपनी वाणी का सही इस्तेमाल नहीं कर पाएगा, वाणी के द्वारा वो काफ़ी क्रूर हो सकता है, वो किसी को गाली वगैरह दे सकता है या वो काफ़ी झूठ बोल सकता है। इस प्रकार की स्थिति आपको देखने को मिलेगी। Rahu यहाँ है तो डिपेंड करता है Rahu की दशा आपको कब आती है। जैसे हो सकता है किसी जातक को बहुत शुरुआती एज में, शुरुआती समय में ही Rahu की दशा आ रही हो। ऐसे समय में Rahu आपको फैमिली के साथ काफ़ी मनमुटाव करवाता है, आपकी एजुकेशन को बहुत ही ज़्यादा प्रॉब्लमेटिक स्थिति में डालता है। ऐसा Rahu है तो फैमिली के साथ अक्सर संबंध अच्छे नहीं रहते और फैमिली का पूर्ण रूप से जातक को सपोर्ट नहीं मिल पाता, कोई ना कोई इश्यू फैमिली में लगा ही रहता है। शुरुआती समय में अगर ऐसा Rahu हो तो हेल्थ को लेकर थोड़ा कॉन्शियस रहना चाहिए।
साथ ही कभी-कभी आप छोटी आयु में अगर राहु की दशा आ जाती है तो अपने घर का पैसा या संपत्ति का दुरुपयोग करेंगे या उसको सही तरीके से आप इस्तेमाल करने को नहीं देखेंगे। साथ ही ऐसा राहु काफ़ी ज़्यादा हम बोल सकते हैं एक स्वच्छंद प्रकृति का जातक को बना देता है अपनी महादशा में और बिल्कुल भी जातक में अनुशासन नहीं रहता। फिर ऐसा जातक अपनी राहु की दशा में अपनी फैमिली को काफ़ी डोमिनेट करेगा, वो फैमिली के हर मामले में टांग अड़ाएगा और जातक अपनी फैमिली को लेके काफ़ी ऑब्सेस्ड होगा। और साथ ही साथ जातक काफ़ी तेज़ी से निर्णय लेगा, जिस वजह से उसको काफ़ी नुकसान हो जाएगा अपने निर्णयों की वजह से। काफ़ी बार ऐसे जातकों के निर्णय गलत चले जाएंगे। फिर हम यहाँ राहु की दृष्टियों की बात करते हैं तो राहु की अगर हम दृष्टि की बात करेंगे, ऐसे में राहु सबसे पहले आपके सिक्स्थ हाउस पर ही दृष्टि डालते हैं। सिक्स्थ हाउस पर जब राहु दृष्टि डालता है, ऐसा राहु वास्तव में आपको आपके शत्रुओं से काफ़ी फायदा करवाता है, आपके डेली लाइफ को लेकिन काफ़ी अनस्टेबल रखता है। आपको काफ़ी कंपटीशन का सामना करना पड़ेगा, जीवन में काफ़ी बार आपको समस्याओं से जूझना पड़ेगा, उसके बाद आपको आगे बढ़ने के लिए राहु प्रेरित करेगा। ऐसे में अगर यहाँ कोई क्रूर ग्रह बैठा हो सिक्स्थ हाउस में तो राहु और भी अच्छा रिजल्ट दे सकता है सिक्स्थ हाउस से जुड़े मामलों में। लेकिन अगर कोई भी यहाँ शुभ ग्रह बैठा हो तो ऐसे में फाइनेंशियल कंडीशन को लेके बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो जाती है। जातक का कैरियर स्थिर नहीं रहता, कैरियर में काफ़ी ज़्यादा अनसर्टेनिटी का सामना करना पड़ता है। ऐसे जातक के अपने कलीग्स के साथ नहीं बनती, उनके साथ जातक दुर्व्यवहार करता है या अपने आप को बहुत ज़्यादा सुप्रीम दिखाने की कोशिश करेगा वो अपने वर्क प्लेस पे। राहु की दृष्टि सिक्स्थ हाउस पर रहने की वजह से अक्सर जातक का वर्क प्लेस में कोई ना कोई चेंज होता रहेगा। बार बार वो ऐसे लोगों के कांटेक्ट में आएगा, ऐसे लोगों के संपर्क में रहेगा जहां पर उसको पर्याप्त सपोर्ट नहीं मिल रहा। साथ ही जातक को ऐसा राहु बहुत ज़्यादा लड़ाई झगड़ा विवाद करने के लिए प्रेरित करता है। ऐसा राहु है तो काफ़ी बार झूठ बुलवाता है, आपको गलत रणनीति बनाने के लिए प्रेरित करता है। ऐसे में आपका कार्य क्षेत्र, आपका वर्क प्लेस, इस पे आप हमेशा परेशानी से जूझते रहेंगे, हमेशा एक मेंटल इश्यू आपको रहेगा, तनाव का सामना करना पड़ेगा। बहुत बार ही आपके काफ़ी सारे उतार चढ़ाव देखने को मिलेंगे आपको आपके प्रोफेशन में। तो यहाँ पे आपको जो लीगल मैटर हैं या आपकी जो डेली लाइफ है उससे संबंधित इश्यूज भी काफ़ी ज़्यादा आते हैं। साथ ही जातक को धन से जुड़ी हुई समस्याओं का सामना करना पड़ता है। अनवांटेडली ऐसा जातक लोन वगैरह ले सकता है या वो किसी दूसरे व्यक्ति के धन को हड़प सकता है, तो इस वजह से आपको काफ़ी नुकसान हो जाएगा। फिर राहु देखते हैं आपके एट्थ हाउस को। एट्थ हाउस को जब भी राहु देखेगा, यहाँ छः नंबर राशि, छः नंबर राशि यहाँ यानी यहाँ पर आपको आपके ससुराल पक्ष से काफ़ी समस्याओं का सामना करना पड़ेगा। अगर बुध आपका मजबूत स्थिति में है तो कुछ हद तक ऐसा राहु आपको अकल्ट में या आपको कुछ हद तक बहुत ज़्यादा रिसर्च वगैरह में फ़ायदा दे सकता है, बहुत ही ज़्यादा हिडन तरीके से गेन दे सकता है, हिडन तरीके से फ़ायदा करवा सकता है। बट फाइनेंशियल कंडीशन कभी भी ऐसे जातकों के स्थिर नहीं रहने वाली। साथ ही आपको कुछ सेक्सुअल इश्यूज रह सकते हैं आपके पार्टनर के साथ, आप अक्सर असंतुष्ट रह सकते हैं राहु की दशा के दौरान।
Rahu जब एट्थ हाउस को देख रहे हैं तो ऐसे में काफ़ी ज़्यादा हिडन प्रवृत्ति से जातक के पास धन और संपत्ति आएगा। ऐसा जातक बार बार अपने जीवन में काफ़ी स्ट्रगल फेस करेगा और काफ़ी बार वो अनसर्टेनिटी दिखाएगा अपनी लाइफ में। तो राहु का जो प्रभाव है, राहु का प्रभाव अष्टम भाव पर जो पड़ रहा है, तो जातक को यहाँ पर काफ़ी बार एक एक सडन या हिडन ट्रांसफॉर्मेशन देखने को मिलती है। बार बार जीवन में कुछ ऐसी घटनाएं, ऐसी चीज़ें घटित होती रहती हैं जिससे जातक को कभी-कभी भय भी होता है या काफ़ी बार जातक को नुकसान उठाना पड़ सकता है। तो यहाँ पे एक चिंता हमेशा बनी रहेगी, एक अवसाद की स्थिति या न, कोई ना कोई समस्या आपको बनी ही रहेगी। तो राहु का अष्टम भाव को देखना उतना बेहतर साबित नहीं होगा। उसके बाद राहु देखते हैं आपके टेंथ हाउस को। जब राहु टेंथ हाउस को देखेंगे, टेंथ हाउस पर दृष्टि पड़ेगी, ऐसा जातक अपने बॉस को डोमिनेट करने की कोशिश करेगा हमेशा, वो अपने आप को बहुत ज़्यादा सुप्रीम दिखाने की कोशिश करेगा। ऐसा जातक किसी के अंडर में काम नहीं कर सकता, ऐसा जातक दूसरों का हमेशा फायदा उठाता रहेगा। राहु जब इस प्रकार से टेंथ हाउस को देखे तो बार-बार जातक का विदेश यात्रा हो सकता है, जातक को विदेश से रिलेटेड प्रोफेशन से फ़ायदा हो सकता है, जातक अपनी फैमिली के साथ बहुत ही कम समय स्पेंड कर पाएगा। ऐसे में राहु आपको कैरियर में या आपके प्रोफेशन में आगे बढ़ने के लिए हमेशा प्रेरित करता है, बट एक अनसर्टेनिटी हमेशा करियर को लेकर रहती है, एक अनवांटेड सिचुएशन, एक ऐसी कंडीशन जहाँ पे अब आगे कुछ भी फिक्स नहीं है कि आपके साथ क्या होने वाला है और आगे आप क्या कुछ करने वाले हैं। तो यहाँ पे भी आठ नंबर साइन है, आठ नंबर साइन होने की वजह से ऐसे जातकों को अपने बॉस के साथ बहुत ज़्यादा इश्यूज का सामना करना पड़ सकता है। राहु का एट्थ हाउस पर एस्पेक्ट होने की वजह से, हालांकि यहाँ पर अगर कोई क्रूर ग्रह बैठा हो टेंथ हाउस में, तो जातक अपने करियर में प्रोग्रेस बहुत ज़्यादा करेगा और वो अपना जो हक है वो निश्चित रूप से लेगा, भले ही वो छीन कर ले या किसी भी तरीके से ले।